IPL दुनिया की सबसे जादा देखी जाने वाली लीग है इस लीग में खेलने का सपना सभी खिलाडियों का होता है IPL में फैंस का excitement, romance, suspense, tension, बिलकुल high voltage की तरह होता है अगले महीने होने वाले IPL मेगा auction पर सभी की निकाहेटी की हुई है IPL 2022 शुरू होने वाला है ऐसे में दो uncapped खिलाडी ऐसे हैं जिन पर बड़ी बोली लग सकती है ये खिलाडी चंद गेंदों में ही मैच को बदलने की ताकत रखते है शारूखान IPL में पंजाब किंग्स की तरफ से खेलते हैं लेकिन इस बार पंजाब की टीम ने उन्हें रिटेन नहीं किया है शारूखान ने आई IPL 2021 में अपने खेल से सभी का दिल जीता था उन्होंने ग्यारा मैचों में 153 पन रन बनाए वहीं शारूखान पिछले कुछ समय से अपने बल्ले से घरेलो क्रिकेट में कममाल कर रहे है वो बिल्कुल ही धोनी के अंदाज में बल्ले बाजी करने के लिए जाने जाते हैं ऐसे में वो किसी भी टीम के लिए बड़े फाइडमन हो सकते हैं हर टीम को ऐसा फिनिशर चाहिए होता है जो उन्हें आकरी ओवर्स में बल्ले बाजी करके जिता सके शारूख इस पर खरे उतरते हैं तो शारूख खान की टिमांड इस वक्त बहुत जादा है पंचाब ने उन्हें अपनी टीम में ना लेकर अपना बहुत बड़ा नुकसान किया है तो आप देखना ये होगा कि शारूख को कितनी बोली लगा कर कौन सी टीम ले जाती है आवेश खान दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेले जाने वाले आईपिल 2021 में करदा उठा दिया था उनकी गेंदबाजी ने कहर मचाया था आवेश खान ने पिछले साल 16 मैचों में 24 विकेट लिये थे सबसे जादा विकेट लेने के मामले में वो दूसरे नमबर पर रहे टीम इंडिया के लिए वो नेट गेंदबाज के तौर पर भी शामिल रहे थे उनकी धीमी गती की गेंदों पर विकेट लेने की कला उन्हें दूसरों से अलग बनाती है आवेश बहुत ही काति लाना अंदाज में गेंदबाजी करते हैं और डेथ ओवर्स में अपनी तूफानी गेंदबाजी से टीम को मैच जिताते हैं आई पेल 2021 किसका ये खिलाड़ी किसकी टीम में जाता है ये देखना होगा क्योंकि ऐसे गेंदबाज की भी हर टीम को ज़रूरत होती है